अल्लू अर्जुन की फिल्म Pushpa 2 का इंतजार दर्शक बेसब्री से कर रहे हैं। फिल्म 6 दिसंबर को फाइनली रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब ताज़ा अपडेट सामने आई है कि फिल्म 6 दिसंबर से पहले रिलीज होगी। चलिए जानते हैं फिल्म कब रिलीज होगी और उसका ट्रेलर कब जारी किया जाएगा। अल्लू अर्जुन और रश्मिका मंदाना की बहुचर्चित फिल्म Pushpa 2 को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है। यह फिल्म 6 दिसंबर से पहले रिलीज होने वाली है। फिल्म की रिलीजिंग डेट कई बार आगे पीछे हुई, लेकिन फाइनल रिलीजिंग डेट 6 दिसंबर थी। अब ताज़ा अपडेट में इसे 6 दिसंबर से पहले रिलीज करने की बात की गई है। आइए जानते हैं फिल्म कब रिलीज होगी और इसका ट्रेलर कब आएगा। फिल्म पुष्पा की सफलता के बाद Pushpa 2 का ऐलान जब से हुआ है, तब से दर्शक बेसब्री से फिल्म का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन फिल्म की रिलीज डेट कई बार बदली गई। सबसे पहले ऐलान किया गया था कि 15 अगस्त 2024 को यह फिल्म रिलीज होगी। उसके बाद यह जानकारी सामने आई थी कि फिल्म का कुछ हिस्सा फिर से शूट किया जाने वाला है। ऐसे में फिल्म 2025 अप्रैल तक रिलीज होगी। तीसरी बार फिल्म की रिलीजिंग डेट का ऐलान किया गया है और फाइनली यह फिल्म 6 दिसंबर को रिलीज होगी, ऐसा कहा गया। लेकिन अब यह फिल्म 6 दिसंबर से पहले रिलीज किए जाने की बात सामने आई है। 6 दिसंबर से एक दिन पहले 5 दिसंबर 2024 को यह फिल्म सिनेमाघर में दस्तक देगी। सैकनिल्क की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि Pushpa 2 को 5 दिसंबर को रिलीज किया जाएगा। आपको बता दें कि साल 2021 में पुष्पा द राइस नाम की फिल्म आई थी, जिसने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त प्रदर्शन किया था और यह दुनिया भर में 350 करोड़ रुपए कमाने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। उसी के बाद इसके सीक्वल का ऐलान किया गया था। Pushpa 2 फिल्म को लेकर दर्शकों के बीच ज़बरदस्त उत्साह बना हुआ है। साल 2024 की शुरुआत में Pushpa 2 का टीजर रिलीज किया गया था। ताज़ा अपडेट में यह भी खबर सामने आई है कि मेकर्स नवंबर के सेकंड वीक में भव्य तरीके से Pushpa 2 का ट्रेलर रिलीज करने का प्लान बना रहे हैं और उसी के साथ फिल्म का प्रमोशन भी शुरू हो जाएगा। सुकुमार और अल्लू अर्जुन की फिल्म Pushpa 2 the rule साल 2024 की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है। फैंस लंबे समय से फिल्म का इंतजार कर रहे हैं, मगर ये लगातार किसी न किसी वजह से खिसकती जा रही है। इस डिले के चलते सोशल मीडिया पर एक कहानी चलने लगी। किसी ने लिखा कि सुकुमार और अल्लू अर्जुन के बीच अनबन हो गई है। उसके चलते अल्लू अर्जुन ने अपने बाल कटवा लिए और छुट्टी मनाने निकल पड़े। उनसे नाराज होकर सुकुमार भी फिल्म को बीच में छोड़कर छुट्टियों के लिए चले गए। कहा जाने लगा कि Pushpa 2 इस वजह से भी बुरी तरह फंस गई है, लेकिन ये बातें पूरी तरह से बेबुनियादी निकली। इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट ने सोर्स के हवाले से इन खबरों को फर्जी बताया था। अब Pushpa 2 के प्रोड्यूसर बानी वसु ने भी इस मसले पर बात की थी। उन्होंने एक इवेंट के दौरान गुल्टे से बात की थी।
बनी का कहना था कि दरअसल हमें ऐसी अफवाहों पर हँसी आ रही है। लोगों के मन में जो आ रहा है वो लिखे जा रहे हैं। उन्होंने चीज़ों को पूरी तरह से नेगेटिव ढंग से लिया है। बनी ने आगे कहा कि फिल्म का कुछ हिस्सा शूट होना बाकी है, उसमें से Fahadh Faasil के कुछ सीन भी शूट होने बाकी हैं। उन्होंने आगे जोड़ा, अल्लू अर्जुन की बात करूँ तो उनका बस पंद्रह दिन का काम बचा है। इसमें एक गाना और फिल्म का क्लाइमैक्स शामिल है। साथ ही हमें Fahadh Faasil की डेट भी चाहिए ताकि हम फिल्म को पूरा कर सकें। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए सुकुमार पहले एडिटिंग का काम करना चाहते हैं ताकि उन्हें पता चल जाए कि आगे कुछ और हिस्से शूट करने के लिए बचे हैं या नहीं। सुकुमार और अल्लू अर्जुन के झगड़े वाली बात को भी उन्होंने निराधार बताया। उनका कहना था कि अगर सुकुमार चाहते हैं कि फिल्म को शूट करने में छह महीने और लिए जाएं तो अल्लू अर्जुन को इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। दोनों का रिश्ता ऐसा ही है, उस पर सवाल उठाने की कोई ज़रूरत नहीं। बता दें कि पहले Pushpa 2 15 अगस्त 2024 को रिलीज होने वाली थी। फिर खबर आई कि शूट टाइम पर पूरा नहीं हो पाए। बीच में एडिटर ने भी फिल्म छोड़ दी। दूसरी ओर सुकुमार कुछ हिस्सों में खुश नहीं थे, इसलिए कुछ सीक्वेंस फिर से शूट किए गए। शूटिंग पूरी हो जाने के बाद मेकर्स को पोस्ट प्रोडक्शन और वीएफएक्स के काम के लिए भी टाइम चाहिए। यही वजह है कि Pushpa 2 की रिलीज डेट को 15 अगस्त से खिसकाकर 6 दिसंबर कर दिया गया। Pushpa 2 की रिलीज डेट नज़दीक है। इस फिल्म का जल्द ही प्रमोशन शुरू होगा। अल्लू अर्जुन पूरे भारत में फिल्म को मार्केट करेंगे। उनकी टीम ने इसके लिए एक खास प्लान बनाया है। फिल्म 6 दिसंबर को रिलीज हो जाएगी। इसके बाद अल्लू अर्जुन क्या करेंगे? दूसरे स्टार्स की तरह उनके पास बहुत सारी फिल्में हैं नहीं। पुष्पा थ्री ही उनकी एक कंफर्म फिल्म है। खबर है कि वो त्रिविक्रम के साथ अपनी अगली फिल्म करने जा रहे हैं। ये उनके करियर की सबसे महंगी फिल्म हो सकती है। ये फिल्म हिंदू माइथोलॉजी पर आधारित होगी। इस वक्त अल्लू अर्जुन अपनी Pushpa 2 को ख़त्म करने में व्यस्त हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म पूरी हो गई है, बस कुछ चीज़ें ही रिशूट होनी बाकी हैं, वो भी लगभग पूरी हो गई हैं। वो भी लगभग पूरी हो गई हैं। पिक्चर का फर्स्ट हाफ लॉक हो गया है। ये तो पहले ही मेकर्स ने बता दिया था। अल्लू Pushpa 2 के साथ साथ पुष्पा थ्री की भी शूटिंग कर रहे हैं। इसका कुछ हिस्सा पूरा भी हो गया है। इसके पास अगली फिल्म कौन सी है? उनके पास अगली फिल्म कौन सी है, इसको लेकर कोई ऑफिशियल जानकारी अभी तक नहीं आई है। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि वो साउथ के बड़े डायरेक्टर त्रिविक्रम के साथ अपनी फिल्म प्लान कर रहे हैं। जिन्हें जोश की रिपोर्ट के मुताबिक ये अल्लू और त्रिविक्रम दोनों के करियर की सबसे महंगी फिल्म होगी। इस फिल्म पर कुछ डिटेल्स भी बाहर आई हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि ये फिल्म एक पीरियड ड्रामा होगी, लेकिन इसका पीरियड क्या होगा ये अभी तक नहीं पता है। फिल्म में हिंदू माइथोलॉजी का टच दिया जाएगा। त्रिविक्रम इसकी थीम डिवोशनल रखेंगे ताकि इसे आजकल पसंद की जा रही फिल्मों के रूप में ढाला जा सके। यह फिल्म अल्लू अर्जुन के करियर की सबसे बड़ी फिल्म हो सकती है। Pushpa 2 का बजट 500 करोड़ है। उनकी नई वाली पिक्चर का बजट इससे भी ज़्यादा होने की उम्मीद है। यानी ये अर्जुन और त्रिविक्रम के करियर की सबसे बड़े बजट की फ़िल्म होगी। इस फ़िल्म के लिए डायरेक्टर त्रिविक्रम बहुत मेहनत कर रहे हैं। वो अपनी फ़िल्मों में बहुत ज़्यादा वीएफएक्स इस्तेमाल नहीं करते, पर इस फ़िल्म को अल्लू अर्जुन के ऑरा के अनुसार ग्रैंड बनाने के लिए हैवी वीएफएक्स इस्तेमाल किया जाएगा। अब देखना होगा त्रिविक्रम जो कुछ सोच रहे हैं वो स्क्रीन पर ट्रांसलेट हो पाता है या नहीं। इस पर भी नज़र रखनी होगी कि Pushpa 2 के अल्लू अर्जुन अपना करियर किस तरह से प्लान करते रहे हैं। साउथ की पैन इंडिया फ़िल्म Pushpa 2 के रिलीज़ के हर कोई बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है। मेकर्स ने इस फ़िल्म Pushpa 2 की रिलीज़ डेट ऑफिशियली अनाउंस कर दी है। फ़िल्म 6 दिसंबर 2024 को रिलीज़ होगी। अब ये बड़ी और नई अपडेट आ रही है, जिसके अनुसार Pushpa 2 the rule के रिलीज़ डेट में बदलाव किया गया है। चलिए जानते हैं Pushpa 2 the rule की नई रिलीज़ डेट क्या है और क्या सच में इसकी रिलीज़ डेट में बदलाव हुआ है या नहीं। अल्लू अर्जुन और रश्मिका मंदाना की साल 2021 में आई फ़िल्म पुष्पा द राइस का Pushpa 2 the rule दूसरा पार्ट है। फ़िल्म पुष्पा साल 2021 की सबसे बड़ी सुपरहिट फ़िल्म साबित हुई थी। तब ही से मेकर्स ने इसके दूसरे पार्ट को लाने का फैसला कर लिया था। पहले फ़िल्म Pushpa 2 इसी साल 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस पर रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन शूटिंग पूरी नहीं होने की वजह से मेकर्स ने इसकी तारीख बदल दी। मेकर्स ने इसका एक पोस्टर रिलीज़ किया और साथ ही इसकी ऑफिशियली रिलीज़ डेट अनाउंस कर दी। अब खबर आ रही है कि एक बार फिर फ़िल्म की रिलीज़ डेट बदलने वाली है। ऐसी खबरें आ रही हैं कि डायरेक्टर सुकुमार ने Pushpa 2 the rule की रिलीज़ डेट में एक बार फिर से बदलाव किया जा सकता है। जहां पहले Pushpa 2 the rule box office पर साल के आखिरी महीने यानी 6 दिसंबर को दस्तक देने वाली थी, अब कहा जा रहा है कि यह फ़िल्म एक दिन पहले यानी 5 दिसंबर 2024 को रिलीज़ होगी। अभी ये सिर्फ़ अटकलें ही हैं या इसमें कोई सच्चाई भी है, इसके बारे में डायरेक्टर सुकुमार या Pushpa 2 की टीम ने अभी तक किसी चीज़ की कंफर्मेशन नहीं दिया गया है, जिस वजह से यही माना जा रहा है कि फ़िल्म 6 दिसंबर को रिलीज़ होगी। साल 2024 की most awaited film Pushpa 2 the rule की रिलीज़ डेट का इंतज़ार काफ़ी समय से था, लेकिन खबर आ रही थी कि इसकी रिलीज़ डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। अब मेकर्स ने इस बात को कंफर्म कर दिया है कि Pushpa 2 इस स्वतंत्रता दिवस पर रिलीज़ नहीं होगी। फ़िल्म की नई रिलीज़ डेट आ गई थी। ऐसे में अब फ़िल्म की रिलीज़ का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे फैंस को फाइनली इसकी रिलीज़ डेट मिल गई थी। Pushpa 2 the rule की रिलीज़ डेट आपको अपने कैलेंडर में नोट कर लेनी है। ये फ़िल्म 6 दिसंबर 2024 को दुनिया भर में रिलीज़ होगी। मेकर्स ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर नई रिलीज़ डेट की अनाउंसमेंट कर दी। इसके साथ ही उन्होंने फ़िल्म के पोस्टपोन होने की वजह भी बताई। फ़िल्म के आधिकारिक एक्स हैंडल पर इसकी रिलीज़ डेट बताया गया है। पुष्पा के आधिकारिक पेज पर इसकी रिलीज़ डेट को बताते हुए लिखा गया, हम आपको बेस्ट देंगे, इंतज़ार बढ़ गया कुछ अच्छे अनुभव के लिए जो आपको सिनेमा घरों में मिलेगा। Pushpa 2 the rule की ग्रैंड रिलीज़ अब 6 दिसंबर 2024 को होगी। उसका शासन अद्भुत होगा, उसका शासन अद्भुतपूर्व होगा।
Pushpa 2 पिछले दो सालों से मच अवेटेड फिल्मों में से एक रही है, जिसे लगातार चर्चा में टॉप पर देखा गया है। फिल्म की पॉपुलैरिटी ऊंचाई को छू रही है। इसके गाने और टीजर ने ऑर्गेनिक तरीके से 100 मिलियन व्यूज को पार कर लिया है। हाल ही में mass Jathara teaser, energetic Pushpa Pushpa title song और रोमांटिक ट्रैक अंगारू यूट्यूब पर बड़े हिट रहे। साथ ही यह भी सबसे लंबे समय तक टॉप टेन में ट्रेंड करते नजर आए। इतना ही नहीं, इन एसेट्स ने रियल यूनिवर्स में भी जबरदस्त सक्सेस हासिल की है। इन पर सबसे ज़्यादा यूजर जनरेटेड कंटेंट बनाए गए हैं। फिल्म पहले 15 अगस्त 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब सोच विचार के फिल्म को 6 दिसंबर 2024 के रूप में नई रिलीज डेट मिल गई है। मैत्री मूवी मेकर्स और सुकुमार राइटिंग के साथ मिलकर Pushpa 2 the rule को प्रोड्यूस किया है, जबकि मेट्रो सुकुमार ने इसे डायरेक्ट किया है। इस फिल्म के आइकन स्टार अल्लू अर्जुन, रश्मिका मंदाना और versatile actor Fahadh Faasil lead roles में हैं।